साथ क्यों, आज बदलते हुए भारत में देश की बेहन बेटियों के पास भी आगे बढ़ने के अवसर बढ़ रहे हैं। घर, सावचालय, बिजली, पानी, गैस जैसी सुविदाओं से सभी बेहनों को जोड़ा जा रहा है। बेहनों बेटियों की सिक्षा, स्वास, पोशन, टिका करण और दूसरी जरुरतों पर भी सरकार पूरी संवेदन सिल्ता से काम कर रही है। इससे ना सिर्फ महिलों की गरिवा बढ़ी हैं, बलकि बेटियों बेहनों का आत्मविश्वात भी बढ़ रहा है। ये आत्मविश्वात हम खेल के मैदान से लेकर साइन्स, टेकनोलोजी और युद्ध के मैदान तक देख रहे हैं। ये आत्म निर्वर भारत के लिए सुखत संकेत है। इस आत्मविश्वात राष्ट निर्मार के इन प्रयासों को अब आपको अमरित महोत से भी जोड़ना है। आजादि के 75 वर्ष होने के उपलक्ष में चल रहा, आजादि का अमरित महोत सव 15 अगस 2023 तक चलेगा। आठ करोर से अधिक बेहनों बेटियों की सामुईक्षक्ति अमरित महोत सव को नई उचाई पर ले जाएगी। आप सभी विचार करें कि आपकी आर्थिक प्रवुत्ति तो चल रही है, इतनी बेहनों का समुऊ है, क्या कोई ने कोई सामाजिक काम आप आहत में ले सकती है क्या जितमें रुपिय पैसो का कारोबार नहीं है, सेवा भाव है, क्योंकि समाज जीवन में इसका बहुत इनों को तकलिफ आती है, 12, 15, 16 साल की बेटियां अगर उनको को पोशन है तो क्या तकलिफ होती है, पोशन के लिए कैसे जागरुक किया जा सके, क्या आप अपने इस टीम के द्वारा ये अभियान चला सकते हैं, अभी देश कोरोना वैक्सिन के टिकागन का अभियान चला रहा है, सभी को मुक्त वैक्सिन लगवाई जा रही है, अपनी बारी आने पर आप भी वैक्सिन लगवाएं और अपने गाव का अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रेजित करें, आप अपने गाव में तै कर सकते हैं भी आजादी के 75 साल है, हम कम से कम एक साल में 75 घंटे, मैं जादा नहीं कह रहा हूँ, एक साल में 75 घंटे, इस 15 अगली 15 अगस तर, 75 घंटे हम सभी जो सखी मंडल की बहने हैं, कोई कोई स्वचता का काम करेंगे गाव में, कोई जलसवरंचन का काम करेंगे, अपने गाव के कुए, तालाब, इनकी मरमत, इनके उद्धार का अभ समाच के लिए भी समू, ऐसा भी हो सकता है कि, आप सभी अपने सेलफहर गूप में, महिने दो महिने में, किसी डॉक्टर को बुलाएं, डॉक्टर को बुला करके उनको कहें, वहिलाओं को किस प्रकार की बिमारिया होती हैं, चौपाल लगाएं, महिलाओं के स्वास के तो आपके सब बेहनों को ये भी लाब होगा, उनके अंदर जाग रूपता आएगी, बच्चों की देखभाल के लिए कोई अच्छा लेक्टर हो सकता है, किसी महने आप सभी किसी टूर करनी चाहिए, मैं मानता हूँ कि आप सभी सखी मंडलों को साल में एक बार आप जिस काम को करते हैं, वैसा कहीं बड़ा काम चलता है, तो उसको देखने के ली जाना चाहिए, पूरी बस किराय करपर लेकर के चाहिए, देखना चाहिए, इससे बहुत लाब होता है, आप किसे बड़े डेरी प्लांट को देखने के जा सकती है, कोई बहुत बड़े गोबर गैस के प्लास्टिक को सुना आप बहा जा करके जैनती को मिल करके प्लास्टिक का काम कैसे कर देख सकते हैं आप बेकरी का देखता आपकी तर्शा करकर देखती है याने ये एक दूसरे का जाना ँट कर दोड़ेर oh होगा उसके करण आपकी हिम्मत बढ़ेगी इससे आपको जो सीखने को मिलेगा वो भी देश के लिए बहुत महत्वपण होगा मेरे कहने का मतलब यह है कि जो काम आप अभी कर रही है उसके साथ ही कुछ ऐसे कारियों के लिए भी समय निकाली है जो समाज को लगे कि हाँ आप उनके लिए कुछ कर रहे हैं किसी का भदा करने के लिए कर रहे हैं किसी का कल्यान करने के लिए कर रहे हैं आपके ऐसे प्रयासों से ही अमरित महोत्सव की सभलता का अमरित सब तरब फैलेगा, देश को इसका लाब मिलेगा, और आप सोचिए भारत की आठ करोड महिलाओं की सामुईक शक्ति कितने बड़े प्रना मिला सकती है, देश को कितना आगे ले जाग सकती है, मैं तो इन आठ करोर माता और बेहनों को कहूंगा, आप ये ताय कीजिए, आपके समू में कोई ऐसी बेहन या माता है जिसको लिखना पढ़ना नहीं आता है, आप उसको पढ़ाईए, लिखाईए, बहुत ज़्यादा के नहीं जो थोड़ा बहुत, देखिए कितना बड़ा सेवा हो जाए हम सब को सिखना चाहिए, कितने आत्म विश्वात के साथ, कितनी कठीन परिश्दितियों में, आप आगे बढ़ रहे हैं, जीवन में, व्यक्तिकर जीवन में कितने कस्ट आए, फिर भी आपने हार नहीं मानी और कुछ नया करके दिखाया, आपकी एक एक बात, हर देश की म आता हो बहनों कोई नहीं, मेरे जैसे लोगों को भी प्रहना देने वाली हैं